Hello hi welcome to GS Club myself Abhishek Dubey. जैसा कि आपको मालूम है कि उत्तराखंड का जो प्री का एग्ज़ाम है वो आपका कब से तीन अप्रैल को होना है। उसके लिए आपका एडमिट कार्ड भी डाउनलोड होने लग गया है, तो जो लोग अभी नहीं किए हैं एडमिट कार्ड जाके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक है, तैयारी तेज़ होनी चाहिए। दस से पंद्रह दिन बचे हुए हैं, पंद्रह दिन लास्ट में क्या किया जाए, कैसे किया जाए कि हमारे मार्क्स इंक्रीज़ हों, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर फेच कर पाएँ। तो इस समय आपको कुछ नहीं करना है, बस रिवीजन करना है जो भी आप पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। करंट अफेयर रहा, करंट अफेयर को ज़्यादा से ज़्यादा तैयार करें, Uttarakhand as well as national. National current affair से ज़्यादा क्वेश्चन आने वाले हैं, नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर, तो यहाँ से आपको बीस से पच्चीस क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इस पर आप ज़्यादा फोकस करें, लास्ट के दिनों में इसको ज़्यादा रिवाइज करें। बाकी मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पे आप ज़्यादा जोर दें, खासकर नेशनल मूवमेंट पे, यहाँ से भी अच्छे खासे क्वेश्चन मिलने वाले हैं आपको। जियोग्राफी जो पढ़े हुए हैं उसी को रिवाइज़ करिए, उससे ज़्यादा कुछ पढ़ने की ज़रूरत है नहीं। खासकर अभी जो आप देख रहे होंगे कि जो आपका वेटलैंड साइट्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं वेटलैंड साइट्स, ठीक है। टोटल कितनी हैं, फोर्टी नाइन है। तो अभी जो है दो हज़ार इक्कीस में चार एक साथ बढ़ी थी, दो हरियाणा में और दो गुजरात में, वो चारों साइट्स प्लस एक साइट एक बार बढ़ी है और दो साइट एक बार बढ़ी है, तो सात साइट बढ़ गई हैं। ये सारी मिला के फोर्टी नाइन साइट्स हो गई हैं। जो अभी बढ़ी हैं उन साइट्स को आप याद रखिए। और एक साइट उत्तराखंड में है, रामसर साइट, वो कौन सी है, वो आसान कंजर्वेशन रिजर्व है, उसके बारे में ढंग से पढ़ लीजिए कौन सी रिवर पे है, तो आसान और यमुना के कॉन्फ्लुएंस पे है देहरादून में, ठीक है। ये सारी चीज़ें ऐसे याद रखिए। नेशनल पार्क्स कौन कौन से नए जुड़े हैं, नेशनल पार्क्स ये ध्यान रखिए, ठीक है। नेशनल पार्क्स जो है आपके आसाम में दो नेशनल पार्क्स जुड़े हैं, आसाम में टोटल सात नेशनल पार्क हो गए हैं, ये वाली चीज़ें ध्यान रखें। प्लस टाइगर रिजर्व में क्या क्या हुआ है वो ध्यान रखिए। तीन टाइगर रिजर्व नए जुड़े हैं दो हज़ार इक्कीस में, तीन और जुड़ने वाले हैं, तो जो जुड़ने वाले हैं उन पे नहीं भी, लेकिन जो जुड़ चुके हैं टोटल फिफ्टी थ्री टाइगर रिजर्व्स हैं। उसके बाद फिफ्टी थ्री टाइगर रिजर्व्स के बाद वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स कितनी हैं, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो हैं फोर्टी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, उसमें नई कौन कौन सी न्यूज़ में कौन कौन सी हैं वो देखिए। धोलवीरा दो हज़ार इक्कीस में थी और एक जुड़ी है, वो सारी चीज़ें आप ढंग से अपडेट रखें अपना, ठीक है। तो ऐसी ही चीज़ें, ज़्यादा क्वेश्चन इसी तरह के होते हैं, उसको आप ढंग से देखें। बाकी तीन घंटे के आसपास का एक वन लाइनर करंट अफेयर हम परसों तक देंगे आपको, परसों तक नेशनल करंट अफेयर है। उत्तराखंड का तो हमारा हो चुका है पूरा, आप टेलीग्राम चैनल पे हमारे जाके वहाँ से डॉक्यूमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। अभी current affair of Uttarakhand updated वहाँ पे अपलोडेड है, ठीक है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। सिर्फ जीएस क्लब आपको सर्च करना है टेलीग्राम में, आपको आराम से मिल जाएगा, ठीक है। बाकी अगर ऐसे नहीं मिल रहा है, ऐसे आप जीएस क्लब सर्च करेंगे तो आपको लोगो दिख जाएगा, आप पहचान जाएंगे। तो जीएस क्लब सर्च करके चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी जो है हमारे यूट्यूब के अबाउट सेक्शन में भी चैनल का लिंक दिया हुआ है, ठीक है। तो ये रहा ये तीन घंटे में आपका कंप्लीट करंट अफेयर होगा, जो भी इंपॉर्टेंट होगा, जहाँ से ज़्यादा क्वेश्चंस आने वाले हैं। फालतू की चीज़ें कवर नहीं करेंगे, जो जो मेन चीज़ें हैं वो कवर करेंगे। इसमें जीएस का भी थोड़ा सा पार्ट होगा इंपॉर्टेंट, ठीक है। और ये स्टार्ट करते हैं। ये जो है आखिरी सीरीज़ है आपके जीके वन लाइनर उत्तराखंड के सीरीज़ में, जो कि हम चला रहे थे। एक हज़ार क्वेश्चंस की सीरीज़ थी, लगभग बारह सौ क्वेश्चन के आसपास हो गए हैं टोटल, ठीक है। तो आप इसको जो है टोटल छः से सात घंटे का है, टू एक्स पे करके देखेंगे, तीन घंटे में कवर कर लेंगे, दो बार देखेंगे। आपका मान के चलिए सत्ताईस से तीस क्वेश्चन जो भी आता है उत्तराखंड का, उसमें जो है आप कहीं ना कहीं से एट्टी परसेंट क्वेश्चन यहीं से आप कवर कर लेंगे। बाकी जीएस की अलग से क्लासेस ली गई हैं, उनको भी देख सकते हैं। और एक जो है चार घंटे का जो है जीएस का अलग से टेस्ट है, वो आप देख सकते हैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आइए इसको स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, who was the editor of newspaper Mephisto published first in 1845 from Calcutta. बाद में ये मसूरी मूव हो गया था, ठीक है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है पेपर, मसूरी से पब्लिश होने लगा था, ठीक है। कौन सा? मेफेसिटल। तो इसके पब्लिशर कौन है? जॉन लैंग थे। जॉन लैंग बेसिकली एक ऑस्ट्रेलियन थे, ऑस्ट्रेलियन पर्सन थे, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन थे। और ये इंडिया में इनकी जो है ट्रेस 1845 से लेके 1868 तक मिलता है। 1868 में इनकी मसूरी में ही डेथ हुई थी, ठीक है। और ये जो है मेफेसिटल के पब्लिशर हैं। इंपॉर्टेंट बात इनके बारे में ये है कि ये रानी लक्ष्मीबाई के, रानी लक्ष्मीबाई जो झांसी वाली रानी थी, उनके एडवोकेट थी, एडवोकेट थी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है इनके बारे में। एंटी ब्रिटिश काफ़ी चीज़ें लिखते थे ये अपने पेपर्स में, ठीक है, ब्रिटिश ब्रिटिश ब्रिटेन की दमनकारियों नीतियों के खिलाफ, ठीक है। तो इनके बारे में ध्यान रखिएगा, John Lang Mephisto. Who was the editor of newspaper the Eagle published from Mussoorie. तो इसके जो एडिटर थे और पब्लिशर वो दोनों मार्टन थे। 1878 में ये निकला था। और दूसरा न्यूज़पेपर है मसूरी सीजन, ये भी मसूरी से ही निकलता था। इसके कॉलमैन और नार्टेम थे, 1872 का पेपर है, ठीक है। दूसरा पेपर है मसूरी टाइम्स, ये भी जो है मसूरी से ही निकलता था। एफ बेल्डिकॉट थे, 1900 का पेपर है, 1900 का, ठीक है। तीसरा पेपर है जो मसूरी का है मसूरी एडवाइजर, ये है के एफ मैकॉन्ग का, 1942 का, ठीक है। उसके बाद हिमाचल है, इसके पब्लिशर थे सत्य प्रकाश रतूड़ी, 1948 का ये न्यूज़पेपर है, ठीक है। Who was the editor of newspaper Seemant Prahari, ये भी मसूरी से ही निकलता था, तो सरदार हरबचन सिंह थे इसके पब्लिशर, ठीक है। तो ये तो कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर्स रहे जो मसूरी से हैं, ठीक है। समय विनोद जो था उत्तराखंड का पहला हिंदी अखबार था, वीकली था, ठीक है, वीकली, ठीक है। इसके जो है वो बैरिस्टर जयदत्त जोशी जो है पब्लिशर और एडिटर दोनों थे। 1868 का पेपर है समय विनोद, इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क करके रखिएगा। इंपॉर्टेंट पेपर्स में आपको समय विनोद, गढ़वाली, गढ़वाल समाचार, ठीक है, गढ़वाल समाचार, उसके बाद अल्मोड़ा अखबार, अल्मोड़ा अखबार, शक्ति, ये कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर्स हैं उत्तराखंड के जो हमेशा पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इनको ध्यान से रखिए। इनका कुछ का जो सबसे इंपॉर्टेंट है गढ़वाली है, गढ़वाल समाचार, अल्मोड़ा अखबार और शक्ति। जो सबसे इंपॉर्टेंट है उसमें अल्मोड़ा अखबार और शक्ति है, ठीक है। अल्मोड़ा अखबार के बुद्धि बल्लभ पंत हैं, ठीक है। बाद में इसको जो है बद्रीदत्त पांडे ने ज्वाइन किया और शक्ति के बद्रीदत्त पांडे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखेंगे। समय विनोद का आपको पता चल गया, जयदत्त जोशी अठारह सौ अड़सठ, first Hindi newspaper, Hindi newspaper from Uttarakhand, पूरे नॉर्थ से बेसिकली ये पहला था। पहला अगर हिंदी समाचार की बात करें पूरे इंडिया का, तो 1826 में एक न्यूज़पेपर बंगाल से या कलकत्ता से निकलता है, उसका नाम होता है भारत मार्तंड, ठीक है, मार्तंड, ठीक, ये याद रखिएगा। Who presented the memorandum regarding the begar and forest issue to Viceroy, ठीक है, Lord Curzon on his visit to Kumaon. 1903 में कुमाऊं में कर्जन आया था, ठीक है। तो उसने कुल कुछ लोगों ने मेमोरेंडम दिया इनको कि कूली बेगार को ख़त्म किया जाए। तो उनमें कौन कौन थे? गौरी दत्त बिष्ट थे, महा महंत नारायण दास थे, ठीक है, ये लोग शामिल थे, ठीक है। कब आए थे कर्जन? 1903 में, इंपॉर्टेंट है 1903 की डेट, कर्जन तब जो है अल्मोड़ा आए थे, ठीक है। और कूली बेगार के खिलाफ इनको मेमोरेंडम एक दिया गया था, किसके द्वारा? गौरी दत्त बिष्ट और महंत नारायण दास के द्वारा, ठीक है। 1903 में ही एक और घटना हुई थी, 1903 में लाला लाजपत राय भी अल्मोड़ा आए थे, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। हल्द्वानी अल्मोड़ा सब विजिट किए थे। गढ़वाल और गांधी का फर्स्ट विजिट कब हुआ था? 1916 में, ये भी याद रखिएगा। सेकंड वाला 1929, कौसानी वाला 1929 में कौसानी, 1916 और 1929 महात्मा गांधी। गढ़वाल यूनियन, गढ़वाल हितकरनी सभा, ठीक है, दोनों एक हो जाती हैं बाद में। कब सेटअप हुई थी? तो 1901 में बाई तारादत्त गोइराला, विशंभर दत्त चंडोला और चंद्रमोहन रतूड़ी, तीन लोगों ने मिलकर फॉर्म किया था गढ़वाल यूनियन और गढ़वाल हितकरनी सभा, ठीक है। कौन कौन है? 1901 में तारादत्त गोइराला, विशंभर दत्त चंडोला और Chandramohan Raturi. Publication of newspaper Garhwal Samachar started in 1902, ठीक है, बाई गिरिजादत्त नैथानी, ठीक है, इसी के थ्रू निकलता है, ठीक है, इसी उसके थ्रू। तो पब्लिकेशन ऑफ न्यूज़पेपर गढ़वाली, ये मंथली था गढ़वाली, गढ़वाल समाचार दूसरा था, इसके भी गिरिजादत्त नैथानी ही हैं। तो गढ़वाल, गढ़वाल समाचार निकलता है 1902 में, ठीक है, गिरिजादत्त नैथानी। वहीं गढ़वाली जब निकलता है 1905 में by Garhwal Union on एडिटर इसके कौन थे? गिरजादत्त नैथानी इसके भी एडिटर थे। तो गढ़वाल समाचार पूछे चाहे गढ़वाली, गढ़वाल समाचार 1902 गिरजादत्त नैथानी और गढ़वाली 1905 गिरजादत्त नैथानी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। गढ़वाल भातृमंडल क्या था? 1907 में लखनऊ में बनाया गया था भात भाई मथुरा प्रसाद नैथानी के द्वारा। फर्स्ट सेशन कहाँ हुआ था? कोटद्वार में हुआ था। कोटद्वार कहाँ है? 1908 में फर्स्ट सेशन हुआ, 1907 में फॉर्म हुआ गढ़वाल भातृमंडल, ठीक है, मथुरा प्रसाद नैथानी के द्वारा। इसका फर्स्ट सेशन कोटद्वार में 1908 में होता है। कौन इसका हेड होता है फर्स्ट सेशन का? कौलानंद बहुगुणा होते हैं, ठीक है। पौलानंद कहीं लिखा होता है, कहीं कहीं कौलानंद लिखा है। पहले सेशन जो 1908 में हुआ था, अब गढ़वाल भातृमंडल दो ऑर्गेनाइजेशंस थे जो क्लब कर दिए गए इसके साथ, ठीक है। वो कौन कौन से थे? तो गढ़वाल यूनियन, जो कि ये देखिए गढ़वाल यूनियन कब फॉर्म हुआ था? उन्नीस सौ दो, उन्नीस सौ एक में शायद ना, 1901 में ही, हाँ ठीक है। गढ़वाल यूनियन और गढ़वाल हितकरनी सभा दोनों इसमें मर्ज कर दिए जाते हैं, ठीक है। गढ़वाल यूनियन और गढ़वाल हितकरनी सभा किसमें? भातृमंडल में, ठीक है। Garhwal Congress committee of 1980 founded by barrister Mukundi Lal और अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा। तो 1918 में गढ़वाल कांग्रेस कम्युनिटी फाउंड की जाती है किसके द्वारा? तो मुकुंदी लाल जी और Anusuiya Prasad Bahuguna. Garhwal Sabha was formed on sixteen Feb 1914 in Dugadda by clubbing Garhwal Bhratrimandal. तो गढ़वाल सभा में फाइनली गढ़वाल भातृमंडल का भी विलय हो जाता है। तो आप देख रहे हैं कैसे कैसे तीन जो है गढ़वाल यूनियन बनता है, फिर गढ़वाल हितकरनी सभा बनती है 1901 में तारा दत्त गोइराला, विशंभर दत्त चंडोला और चंद्रमोहन रतोड़ी के द्वारा, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है, 1908 में गढ़वाल भातृमंडल बनता है, ठीक है। 1907 में, 1908 में इसमें फर्स्ट सेशन में दोनों ऑर्गेनाइजेशन जो इधर थे गढ़वाल यूनियन और गढ़वाल हितकरनी सभा, इसी के अंदर क्लब कर दिए जाते हैं। और फाइनली 16 फरवरी 1914 को जो दुगड्डा में गढ़वाल सभा का वो होता है, फॉर्म होती है, इसमें गढ़वाल भातृ मंडल भी क्लब हो जाता है, ठीक है। तो फाइनल मर्जर गढ़वाल सभा में हो जाता है, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा। और गढ़वाल कांग्रेस कमेटी कब बनी? 1918 में, इसके बाद, ठीक है, गढ़वाल सभा के बाद, ठीक है। इसमें फाउंडर कौन थे? बैरिस्टर मुकुंदी लाल और अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा। चलिए आगे बढ़ते हैं। The first session of Kumaon Parishad was held at Almora in 1917 under chairmanship of retired deputy commissioner Jaidutt Joshi, जो किसके राइटर थे? समय विनोद के, समय विनोद के, ठीक है। शुरुआत में जो ये कुमायूं परिषद था ना, ये सारे लोग जो इसमें थे वो ब्रिटिश से रिटायर्ड जो आर्मी ऑफिशियल या किसी सर्विस में थे वही लोग थे। बाद में इसमें ज़्यादा रिवोल्यूशनरी मूवमेंट स्टार्ट हुआ, पहले ऐसा नहीं था। पहले जैसा कांग्रेस का हाल था वही हाल ये कुमायूं परिषद का था, ठीक है। तो कुमायूं परिषद जो है first session of Kumaon Parishad was held at Almora. तो पहला सेशन कहाँ होता है? अल्मोड़ा में होता है, under the chairmanship of retired deputy commissioner Jaydatt Joshi. और जो आपका कुली बेगार वाला वो होता है मूवमेंट, तो वो उसका जो प्रतिज्ञा ली जाती है या जो किया जाता है कि हम कोली को, कुली बेगार को नहीं अब सहेंगे, वो फोर्थ सेशन में होता है, फोर्थ सेशन में। और पहली बार जो है कोई शामिल होता है, इसका प्रेसिडेंट बनता है फोर्थ सेशन में, जो कि कोई जो है ब्रिटिश रिटायर्ड ऑफिशियल नहीं रहता है, ठीक है, कभी उनका वो नहीं रहता है। वो कौन होता है? हरगोविंद पंत, हरगोविंद पंत, ठीक है, हरगोविंद पंत, ये ध्यान रखिएगा। फोर्थ सेशन में इसके प्रेसिडेंट होते हैं, ठीक है। Who was the last editor of Almora Akhbar and founder of editor of Shakti? तो ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ऐसे तो आपको पता है कि यहाँ एडिटर थे जो है 1813 में जो है बद्रीदत्त पांडे ज्वाइन किए थे अल्मोड़ा अखबार को, ठीक है, और 1818 में बंद हो गया था अल्मोड़ा अखबार। तो जो उस समय भी बद्रीदत्त पांडे ही थे, तो लास्ट एडिटर थे, ठीक है, और इसके बंद होने के बाद बद्रीदत्त पांडे ने ही शक्ति अखबार फाउंड किया था, ठीक है। चलिए, शक्ति अखबार आज भी चल रहा है। कुंवर विचित्र शाह म्यूजियम कहाँ पे है? टेहरी में है। वीरेंद्र शाह म्यूजियम कहाँ पे है? देहरादून में है। गिरिजा जोशी म्यूजियम कहाँ पे है? अल्मोड़ा में है। बैरिस्टर मुकुंदी लाल म्यूजियम कहाँ पे है? श्रीनगर में है। इनकी बुक का नाम बताइए, बैरिस्टर मुकुंदी लाल का जो बुक है उसका नाम बताइए। जीबी पंत गवर्नमेंट म्यूजियम कहाँ पे है? अल्मोड़ा में। रंग कम्युनिटी म्यूजियम धरचूला में है। धरचूला कहाँ है? पिथौरागढ़ में, पिथौरागढ़ में। धरचूला में झरनों, एक कोई झरना है बहुत फेमस, उसका नाम आप कमेंट में बता सकते हैं। सुमित्रा नंदन पंत मेमोरी म्यूजियम कहाँ है? कौसानी में, ठीक है। महादेवी वर्मा म्यूजियम रामगढ़ नैनीताल में है। सेंट्रल हिमालयन इन्वायरमेंट एसोसिएशन कहाँ पे सिचुएटेड है? नैनीताल में, ठीक है। इंदिरा गांधी इंटरप्रिटेशन सेंटर कहाँ पे सिचुएटेड है? रामनगर नैनीताल में। National bureau of plant genetic resources ICAR का ये इंस्टीट्यूट है, कहाँ पे है ये? नीलघाट भोवाली। भोवाली कहाँ पे है? नैनीताल में। भोवाली और क्यों फेमस है? तो वैक्सीन रिसर्च इंस्टीट्यूट के लिए शायद, ठीक है, आप कमेंट में बता सकते हैं। National cold water fishery research centre ICAR का ये कहाँ पे है? भीमताल। भीमताल कहाँ पे? भीमताल टाउन नैनीताल में पड़ता है, ठीक है। और Bhimtal basically the biggest lake of Uttarakhand, ठीक है, biggest lake of Uttarakhand is Bhimtal. और जो है डीपेस्ट कौन सी है? डीपेस्ट तो नौकुचिया ताल, वो भी कहाँ पे पड़ती है आपकी? नैनीताल में ही पड़ती है, ठीक है। नौकुचिया ताल और Bhimtal, Bhimtal is biggest one and Naukuchia Tal is deepest one, ठीक है। वैक्सीन रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है? पटवा, पटौदा नगर नैनीताल में। अब भोवाली में क्या है? भोवाली में शायद वो लिप्रोजी वाला है, ठीक है, आप देख लेंगे एक बार। Radar research institute is situated at Bhimtal, Bhimtal is in Nainital, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखेंगे, छोटी-छोटी बातें दो चार बार देखेंगे अपने आप याद रहेगा, जब पेपर में सामने आएगा तो अपने आप आपका टिक वहीं जाएगा। फॉरेस्ट ट्रेनिंग एकेडमी कहाँ पे है? हल्द्वानी में। Uttarakhand institute for rural development and Panchayati Raj U I R D P R कहाँ पे स्टैब्लिश किया गया है? रुद्रपुर में। रुद्रपुर कहाँ पड़ता है? उधम सिंह नगर में। ये इंस्टीट्यूट बनाया गया है 2001 में, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। Uttarakhand institute for rural development and Panchayati Raj. और ये फॉरेस्ट ट्रेनिंग अकेडमी जो है, जो भी आपके एफ आर ओज वगैरह होते हैं, इनकी ट्रेनिंग यहीं पे होती है। कहाँ पे? हल्द्वानी में।
Author of the book Kumaon की चित्रकला कौन है? यशोधर मठपाल है। बेसिकली ये हिस्टोरियन है और आर्कियोलॉजिस्ट हैं, आर्कियोलॉजिस्ट हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। यशोधर मठपाल, कुमायूं की चित्रकला। Author of the book Garhwal paintings Mukundi Lal. Garhwal paintings के रचयिता कौन है? मुकुंदी लाल। मुकुंदी लाल हैं। और गढ़वाल पेंटिंग में किसके बारे में ज्यादातर चर्चा की गई है? मोला राम के बारे में। मोला राम को क्या माना जाता है? The father of Garhwal painting और गढ़वाल पेंटिंग के जनक, ठीक है, मतलब यहाँ पे उत्तराखंड में बेसिकली मानते हैं, ओवरऑल ऐसा नहीं है, ठीक है। ऑथर ऑफ द बुक पहाड़ी चित्रकला, तो किशोरी लाल वैद्य हैं पहाड़ी चित्रकला के, कंफ्यूज मत होइएगा। कुमाऊं की चित्रकला है यशोधर मठपाल, गढ़वाल पेंटिंग मुकुंदी लाल, ठीक है, पहाड़ी चित्रकला Kishori Lal Vaidya. Author of the book Madhya Himalaya की कला या मध्य हिमालय का पूर्वव्रत, ठीक है, पूर्वतत्व और उत्तराखंड का नवीन इतिहास, यशवंत सिंह कटोच हैं। तीनों बुक के राइटर यशवंत सिंह कटोच हैं। कौन कौन सी? मध्य हिमालय की कला, मध्य हिमालय का पुरातत्व यानी आर्कियोलॉजी, ठीक है, आर्कियोलॉजी, ठीक है, और उत्तराखंड का नवीन इतिहास Yashwant Singh Katoch. Author of the book Garhwal चित्रशैली, इसके भी यशवंत सिंह कटोच। तो चार बुक्स हैं बेसिकली यशवंत सिंह कटोच की, याद रखिएगा। Author of the book Himalayan art, JC art की बुक है Himalayan art. Author of the book school of Rajput paintings Ajit Ghosh हैं। बेसिकली ऐसा माना जाता है ना कि ये जो पहाड़ी पेंटिंग्स हैं, पहाड़ी पेंटिंग्स बात आ जाती है तो पूरा हिमाचल और उत्तराखंड, और गढ़वाल पेंटिंग बेसिकली खाली उत्तराखंड का आता है, ठीक है, और पहाड़ी पेंटिंग में पूरा आता है। तो इसमें माना जाता है कि कुछ इन्फ्लुएंस जो है, इन्फ्लुएंस आपकी राजपूत पेंटिंग्स का है और कुछ मुगल पेंटिंग्स का। और राजपूत पेंटिंग्स में भी मानते हैं कि it is influenced by Mughal art, ठीक है। बेसिकली वही है सारी चीज़। राजपूत पेंटिंग में देखेंगे कि ऑयल, ऑयल पेंटिंग्स पे ज़्यादा जोर दिया गया है, मिनिएचर बॉर्डर्स वगैरह पे ज़्यादा चीज़, कढ़ाई वगैरह, ये सारी, सारी चीज़ें रहती हैं, ठीक है। और रडार, ये तो सारी चीज़ें हो गई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पेज पे मूव करते हैं। Editor of the newspaper Jyoti कब स्टार्ट हुआ था? 1990 में, फ्रॉम अल्मोड़ा। प्रेम बल्लभ जोशी थे इसके एडिटर, ठीक है। ज्योति न्यूज़पेपर के प्रेम बल्लभ जोशी 1919 में स्टार्ट हुआ था अल्मोड़ा में। Editor of the newspaper Kumaon Kumud 1922 में स्टार्ट हुआ था, ये भी अल्मोड़ा। तो अल्मोड़ा बेसिक केंद्र अल्मोड़ा ही था। उत्तराखंड में जितनी भी पॉलिटिकल गतिविधियां हो रही थी सबका जो सेंटर था वो अल्मोड़ा ही था। तो ये जो आपका कुमुद है, कुमाऊं कुमुद 1922 में स्टार्ट होता है अल्मोड़ा से। इसके एडिटर कौन है? बसंत कुमार जोशी, ठीक है, और इसके ज्योति के प्रेम बल्लभ जोशी, ठीक है। Editor of newspaper Kurmanchal Mitra 1924 में, ये भी अल्मोड़ा से ही स्टार्ट होता है, तो जयदत्त जोशी इसके हैं, ठीक है। और स्वाधीन प्रज्ञा 1930 में, ये भी अल्मोड़ा से स्टार्ट होता है, तो इसके विक्टर मोहन जोशी हैं, ठीक है। आप देख रहे हैं चारों जोशी हैं, चारों अल्मोड़ा से हैं, तो इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा, एक आप इस तरह से बना लीजिएगा, पेपर राइटर, पेपर राइटर, ठीक है, सारे का वही है। Editor of the first Dalit newspaper जिसका नाम था समता, 1934 में स्टार्ट हुआ, इसके एडिटर हैं हरि प्रसाद टमटा, ठीक है, याद रखिएगा, समता वर्सेस टमटा। सॉरी, कोई जो है इससे इन्फ्लुएंस वो ना हो, हर्ट ना हो, बस याद करने के लिए है। तो टी ए टी ए लास्ट में समता तमता मैच हो रहा है, आप याद रखेंगे। Editor of the newspaper Swarg Bhoomi 1934 में आया फ्रॉम हल्द्वानी। तो देवकी नंदन धयाई, धयाई है ना, ध्यानी है कि ध्याई है, ठीक है, देवकी नंदन ध्यानी स्वर्ग भूमि के कौन है एडिटर? 1934 में हल्द्वानी से देवकी नंदन, याद रखिए। एडिटर ऑफ न्यूज़पेपर विशाल कीर्ति 1913 में पौड़ी से स्टार्ट होता है, सदानंद कुकरेती हैं इसके राइटर, ठीक है, या एडिटर या publisher. Editor of newspaper Purusharth, ये कब हुआ स्टार्ट? 1917 में, कहाँ से? नैथड़ा से। तो इसके गिरजादत्त नैथानी हैं पुरुषार्थ के, ठीक है, गिरजादत्त नैथानी के और दो पेपर्स हैं, उसको भी याद रखिएगा। एडिटर ऑफ न्यूज़पेपर मनोरंजनी, ये 1918 में श्रीनगर से स्टार्ट होता है, पीताम्बर दत्त बर्तवाल हैं इसके एडिटर और publisher. National Institute of Water Sciences कहाँ पे है? रुड़की में है, बेसिकली आईआईटी रुड़की के अंदर ही है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Old name of Khatima, Khatima कहाँ? उधम सिंह नगर पर पड़ता है, जहाँ से अभी आपके सीएम साहब अपनी सीट हार गए हैं। तो खटीमा कहाँ पड़ता है? उधम सिंह नगर में। और ओल्ड नेम क्या है? थरुअत या मकरपुर। और ओल्ड नेम द्वारहाट का क्या है? तो दोरा है। द्वारहाट, द्वारहाट किसको कहते हैं? तो ये कमेंट में बताएं आप, ठीक है, द्वारहाट किसको कहते हैं, पुराना नाम द्वारहाट का क्या है? तो द्वारहाट अपने आप में ओल्ड नेम है, ठीक है। What is the old name of Haridwar? Ganga Dwar, Mayagiri, Mayawati या माया क्षेत्र। What is the old name of Mana? तो मणिभद्रपुरी कहते थे एंशिएंट टेक्स्ट में माना को। What is the old name of Dehradun? तो देहरादून को पृथ्वीपुर, द्रोण नगरी, डेरा या नालगढ़ कहते थे, ठीक है। What is the old name of Chamoli? तो चामवाला कहते थे। What is the old name of Rudraprayag? तो पुनाद कहते थे रुद्रप्रयाग को। और old name of Bageshwar was Bageshwar, Bageshwar, Bagshi या Bageshwar. Old name of Gopeshwar was Gosthal. Old name of Champawat was Champavati और Kumaon. Uttarkashi old name was Barahat और Saumyakshi. Old name of Kalsi was Kalkut और Viratgarh. Old name of Rishik Rishikesh was Kubj Kubjamrak, Kubjamrak, ठीक है। कुब्जा बेसिकली उनके ऊपर क्या नाम है आपके ऋषि थे एक बेसिकली अष्टावक्र, उनके नाम पे है। अष्टावक्र का आश्रम स्थान भी यही माना जाता है। Somnath ground is situated at Ranikhet Kumaon regiment, ठीक है। Upat golf course is in Ranikhet and it is believe that is one of highest, ठीक है। Naib Subedar Dinesh Singh Rawat adventure sport institute is in Tehri. Before 29 it was named after Rajiv Gandhi, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा। तो इसमें से इंपॉर्टेंट कौन कौन सा है, तो आप द्वाराहाट वाला याद रखेंगे, डोरा, ठीक है। उसके बाद रुद्रप्रयाग का पुनान, ठीक है, हरिद्वार का गंगाद्वार, मायानगरी, माया क्षेत्र या मायावती, ठीक है, ऋषिकेश का कुब्जा मराक, ठीक है, और कौन सा बाड़ाहाट जो है उत्तरकाशी का बाड़ाहाट या सौम्याक्षी, ये कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको जरूर याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Who is the author of the book Vritta Vritta Vichar? तो इसके सुखदेव हैं author. Who is the author of book Vritta Kaumudi? तो मतिराम हैं इसके, Matiram. Who is, who wrote Grih Rajvansh Kavya, Ran Bahadur Chandrika, Shamshere Jang Chandrika, Bakhtawar Yash Chandrika, ठीक है। तो ये कुछ बुक्स हैं इंपॉर्टेंट मोलाराम की, ठीक है, मोलाराम की। तो मोलाराम को कहीं कहीं पेंटर प्रोज किया जाता है, तो इनकी ज़्यादातर बुक्स भी मिलती हैं आपको, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। मोलाराम की सिर्फ पेंटिंग्स ही नहीं है, बुक्स, इनकी बुक्स ज़्यादा है बेसिकली, पेंटिंग तो एक आध ही मिलती है। तो इनकी गृह राजवंश काव्य, रण बहादुर चंद्रिका, शमशेरे जंग चंद्रिका, बख्तवार यश चंद्रिका, तीन चार बुक्स हैं, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। और एक इंपॉर्टेंट पेंटिंग है इनकी, अभिसारी नायिका, the heroine going to meet a lover, was painted by Molaram, ठीक है। तो बेसिकली आठ नाटिकाएं होती थी भारत नृत्य कला में, तो उनमें से एक ये है अभिसारी नायिका, अभिसारिका नायिका, ठीक है। आठ नायिकाओं होती थी बेसिकली। आप जितनी भी राजपूत पेंटिंग्स वगैरह देखेंगे या गढ़वाल या पहाड़ी पेंटिंग देखेंगे तो उसमें नायिकाओं को ढंग से वो पेंट किया गया है। Who is the author of the book Prithak Parvatiya Raj? तो इंद्रमणि बडोनी है इसके, पृथक प्र, सॉरी पृथक पर्वतीय राज, पृथक पर्वतीय राज के ऑथर कौन है? Indramani Badoni. Who is the author of the book Uttarakhand Pradesh क्यों? भगत सिंह कोश्यारी हैं। ये इंपॉर्टेंट बुक्स हैं क्योंकि बदोनी जी भी आपके जो है उत्तराखंड मूवमेंट में इन्वॉल्व थे और लेट में थे, तो ये बुक काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, पृथक पर्वतीय राज तो इंद्रमणि बडोनी, और उत्तराखंड प्रदेश क्यों भगत सिंह कोश्यारी, क्योंकि ये लेटेस्ट है, ठीक है। शारदा एग्रीमेंट कब साइन हुआ था बिटवीन ब्रिटिश एंड नेपाल? तो 1920 में हुआ था। टनकपुर एग्रीमेंट कब साइन हुआ बिटवीन इंडिया एंड नेपाल? 1991 में, ठीक है। और महाकाली एग्रीमेंट या जिसको आप काली महाकाली ट्रीटी या काली रिवर ट्रीटी कहते हैं, ये इंडिया और नेपाल के बीच में 1996 में वो हुआ, ठीक है, 1996 में, ध्यान रखिएगा। The oldest urban local body of Uttarakhand was Nainital. Nainital Nagar Palika was established on third October 1850, ठीक है। सबसे पुरानी अर्बन लोकल बॉडी है, ठीक है, अर्बन यूएलबी है उत्तराखंड की, कौन सी? नैनीताल, ध्यान रखिएगा। First women governor, governor of Uttarakhand Margaret Alva थी 2009 से 2012 तक, 2012 तक, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। First women finance minister of Uttarakhand was Indira Hridayesh, Hridayesh, ठीक है। First women from state of Uttarakhand who became the head of national police academy, तो ये अरुणा बहुगुणा थी, ठीक है। बेसिकली जो, जो आपका हैदराबाद पुलिस एकेडमी है उसकी जो है चीफ थी ये, ठीक है, अभी रिसेंटली वहां से हटी हैं। First women to be jailed for Uttarakhand, first women to be jailed in Uttarakhand for in सॉरी ये थोड़ा सा गलत टाइप हो गया। First women of Uttarakhand to be jailed, ठीक है, तो ये दुर्गा देवी थी, ठीक है, दुर्गा देवी। और first women to be arrested कौन थी ये कमेंट में बताइए, ठीक है। जेल्ड और अरेस्ट में अंतर है। First women MP of Uttarakhand was Kamlendumati Shah. Basically ये टेहरी रियासत परिवार से ही आती थी Kamlendumati Shah. The first women to be jailed during the freedom movement of Uttarakhand was Vishni Devi Shah, ठीक है, Vishni Devi Shah. First women folk singer of Uttarakhand was Kabutri Devi. During the freedom movement of Uttarakhand an order to catch dead or alive was issued by issued against Kunti Verma, ठीक है। During the freedom movement in Uttarakhand an order to catch dead or alive was issued against Kunti Verma. तो कुंती वर्मा के अगेंस्ट जो है जिंदा या मुर्दा पकड़ने के लिए इनको ऑर्डर इशू किया था ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, ठीक है। First women from state of Uttarakhand to receive Padma Vibhushan, Padma Vibhushan, ठीक है, तो इसको कमलेंदुमती शाह को ही मिला था, पहली वुमेन थी जिनको पद्म विभूषण उत्तराखंड में मिला है। और रिसेंटली अभी जो है पद्म विभूषण किसको मिला है, तो retired general Bipin Rawat, Bipin Rawat, and he was also the first CDS and हाँ बस इतना ही फैक्ट है, ठीक है। हेलीकॉप्टर क्रैश में इनकी डेथ हो गई तो ऑब्वियसली पोस्टमसली मिला है इनको पद्म विभूषण, ठीक है। Padma Vibhushan is second highest civilian award of the country, highest civilian award of the country, ठीक है। चलिए, और तीन जो है पद्मश्री भी मिला है 2022 में, वो भी याद रखिएगा, पीछे बताया गया है, ठीक है। फर्स्ट फोक सिंगर कबूतरी देवी, ठीक है, ये सारी चीजें देख लिया हमने। Kamlendumati Shah, she also has the distinction of being first women parliamentarian of the Garhwal, ठीक है। She was the wife of Narendra Shah and ruler of Tehri princely state. Uttarakhand first women MP from Kumaon Ila Pant, ठीक है, कुमाऊं से पहली एमपी कौन थी, तो इला पंत थी। After the formation of the state first women MP of Uttarakhand Raj Rajmata Mala Raj Lakshmi, ये भी उसी फैमिली से आती हैं माला राज लक्ष्मी, ठीक है, और अभी भी ये एमपी हैं टेहरी से, ध्यान रखिएगा, ठीक है, टेहरी से एमपी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who is the author of the book Kariye Chinnamma on which feature film was made by Vinod Tiwari? तो गौरा पंत शिवानी की ये बुक है करिए चिन्नम्मा, गौरा पंत शिवानी, इनकी और भी बहुत सी बुक हैं, तो गौरा देवी से कंफ्यूज मत होइएगा, इनका टाइटल है शिवानी, ठीक है, राइटर हैं ये, कुमाऊं रीजन से राइटर हैं, ठीक है, इनके बारे में पीछे काफी कुछ बताया हुआ है। World Heritage Centre was established on twenty ninth August 2014 at Forest Research Institute FRI Dehradun. Ramman was added in the list of World Cultural Heritage on second October 2009, ठीक है। और ये जो है परेड में कब शामिल हुआ था ये बताइए आप, कौन से ईयर में। Kumbh Mela was added in the list of UNESCO world and world's intangible heritage on seventh December 2017। तो कुंभ को इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज की लिस्ट में कब शामिल किया गया? 2017 में। नंदा देवी नेशनल पार्क कब स्टैब्लिश किया गया? 1982 में। और इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कब इंस्क्राइब किया गया बाई यूनेस्को? 1988 में, आफ्टर सिक्स ईयर। और इसको जो है बाय लेटर, तो ये, ये जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंस्क्राइब, ये तो बायो बायोस्फीयर रिजर्व भी बनाया गया, ठीक है। उसके बाद जो है इसमें पहले तो सिर्फ नंदा देवी था और 2005 में valley of flowers national park भी जोड़ दिया गया, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें ध्यान रखिएगा। तो नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व कब बनता है? 1988 में। पार्क कब बनता है? बयासी में। और valley of flower national park इसमें कब जोड़ दिया जाता है बायोस्फीयर रिजर्व में? 2005 में, ठीक है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखेंगे। Govind Ballabh Pant award awarded Bharat Ratna. तो गोविंद बल्लभ पंत को भारत रत्न कब मिला? उन्नीस सौ सत्तावन में, और अकेले पर्सन है उत्तराखंड से टू है भारत रत्न, ठीक है। Miraben awarded Padma Vibhushan in the year उन्नीस सौ इक्यासी। मीराबेन का और क्या नाम था, ओरिजिनल नाम बताइए? Rajendra Kumar Pachauri, R C Pachauri, R K Pachauri याद होगा आपको, काफी कंट्रोवर्सी में भी थे ये, ठीक है। किसी इनके साथ कार्य करने वाली इनकी महिला ने इनके ऊपर कुछ आरोप वगैरह लगाया था, दुष्कर्म वगैरह का, ठीक है। तो इनको पद्म विभूषण कब मिला था? 2008 में। ये टेरी के हेड रहे हैं, द एनर्जी रिसर्च रिसर्च इंस्टीट्यूट, और आईपीसीसी का जो पैनल था इसको भी हेड किए हैं, ठीक है। Inter governmental panel of climate, inter governmental panel on climate change करके है, ठीक है, इसके भी हेड रहे हैं, काफ़ी दिनों तक रहे हैं। और इन्हीं के, इन्हीं के समय में इसको नोबेल पीस प्राइज़ भी मिला है, किसको? आईपीसीसी को, पचौरी जी के समय में 2007 में नोबेल पीस प्राइज इन संस्थान को मिला है पचौरी जी के अंदर, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आर के पचौरी कब रहे हैं? राजेंद्र कुमार पचौरी, पद्म विभूषण कब मिला इनको? 2008 में, ठीक है। Sunderlal Bahuguna awarded Padma Vibhushan in the year 2009, और ये इंपॉर्टेंट है, सुंदरलाल बहुगुणा की ऋषिकेश में 2021 में डेथ हो गई है, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। Milkutiya fair is organised at Munsiyari Pithoragarh, ठीक है। Van Allen belt known for its magnetic field is found at Kasar Devi temple Almora. तो बेसिकली ये जो कसार देवी टेम्पल है इसको में बोला जाता है कि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा है, ठीक है। जैसे आपको थेनी में देखने को मिलता है जहाँ पे न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी खोली जा रही है तमिलनाडु में, कि वहाँ पे ज़्यादा अच्छी मैग्नेटिक फील्ड है, उसी हिसाब से ये कहते हैं कि वैन एलन बेल्ट जो है कसार देवी टेम्पल अल्मोड़ा में, यहाँ भी मैग्नेटिक फील्ड अधिक है, ठीक है। Who introduced boating in Nainital lake, तो पी बैरन माना जाता है, कुछ लोग कहते हैं कि इन्होंने ही नैनीताल की खोज भी की थी, ठीक है।
लेकिन कुछ लोग रैमसे को भी कहते हैं, ठीक है। तो जैसा भी है, first European to visit Nainital was P Barron, ठीक है, इन्होंने ही बोटिंग इंट्रोड्यूस की थी, ठीक है। In which year Nainital became the summer capital of North Western Province, तो अठारह सौ बासठ में बनता है। The credit of developing Nainital as a tourist place goes to Mary Jane Corbett, basically Jim Corbett की मदर थी ये, ठीक है। In which year Kumaon commissioner office shifted from Almora to Nainital, तो 1855 में अल्मोड़ा से नैनीताल शिफ्ट किया जाता है। उससे पहले जो है नैनीताल पूरा जंगल होता है, ठीक है, कुछ नहीं होता है नैनीताल में, 150 लोग भी नहीं रहते थे, ठीक है, 1855 से पहले, ये ध्यान दीजिएगा। फर्स्ट मेथोडिस्ट चर्च जो है एशिया का, वो कहाँ सेटअप हुआ? नैनीताल में अठारह सौ अंठावन में बाई विलियम बटलर, ठीक है। और उत्तराखंड का पहला चर्च कौन है, ठीक है, कुछ लोग, सॉरी ये देखिए इसमें दिक्कत आ गई पेन में थोड़ी सी, सॉरी, ठीक है। तो उत्तराखंड का पहला चर्च कौन सा है, तो कुछ लोग कहते थे कि ये जो आपका जो wilderness Saint John the wilderness है ये है, तो ये तो नहीं है, क्योंकि और भी उससे पहले कि सेंट पॉल चर्च है लैंडौर मसूरी के पास में, 1938 का ही बना, 40 में बेसिकली बना, 1938 में चालू हो गया था। और Saint John the wilderness exam में आपके पूछा गया है कई बार, ये जो सेटअप हुआ है 1884 में नैनीताल में, ठीक है, नैनीताल में, ध्यान रखिएगा। Old name of Pandit Govind Ballabh Pant hospital Nainital का क्या था? रामजे हॉस्पिटल, ठीक है। और सेंट पॉल चर्च लैंडौर का 1938 में बना है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। Old name of B D Pandey hospital Nainital क्या था? तो इसको क्रॉस्टवेट हॉस्पिटल बोलते थे। भीमेश्वर महादेव टेम्पल जो भीमताल में है नैनीताल में, was built by Raj Bahadur Chand, ठीक है, राजा राज बहादुर चंद के द्वारा बनाया गया है, ठीक है। कौन सा hospital? Bhimeshwar Mahadev temple in Bhimtal, Raja Raj Bahadur Chand के द्वारा बनवाया गया है, ठीक है। चलिए उसके बाद which was the first Arya Samaj Mandir of India? Arya Samaj Mandir of Nainital was the first Arya Samaj Mandir पूरे भारत का, ठीक है। In ancient time Kashipur was known as Ujjanak भी कहते थे, ह्यून शांग ने उसको गोविशान कहा है अपनी बुक में, ठीक है। किसको? काशीपुर को, ह्यून शांग ने। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद। अभी जो है कुछ चीज़ें जो हमने बात की हैं, जो आपका करंट अफेयर है, करंट अफेयर पूरा ये आपको परसों, कल नहीं परसों मिलेगा, ठीक है, अ डे आफ्टर, ठीक है। और ये पूरा सिर्फ ज़्यादा नहीं 3 घंटे की क्लास होगी और लगभग आपका जो है इसमें जो है पूरे एक साल का 80% से ज़्यादा जो है आपके क्वेश्चंस कवर होंगे। कोशिश यही रहेगी काफ़ी सही बनाया जाए, ठीक है। तो 2 दिन लगेगा, 2 दिन समय दीजिए और आपको बस 3 घंटे का होगा, एक बार 2 बार रिवीजन करके जाएंगे तो सफिशियंट होगा। तब तक आप अपना कहीं ना कहीं से जहाँ से भी कर रहे हैं, सबने किया ही होगा, तो वहाँ से करते रहें। लास्ट में जो भी बचा हुआ तो आपको एडिशनल मटेरियल हम दे देंगे। अब टेलीग्राम चैनल जरूर वो करें, डाउनलोड करें, बाकी सारी चीज़ें हम उस पर डाल रहे हैं। थैंक यू, धन्यवाद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।